Hello and welcome friends, आप देख रहे हैं NewzWorld India का खास शो bollywood Gupshup और मैं हूं आपकी होस्ट एंड दोस्त काजोल नारायण। और आपके एंटरटेनमेंट में आज लगने जा रहा है नया तड़का। जी हां, आज मैं लेकर आई हूं बॉलीवुड की चटपटी खबरें, तो हो जाइए तैयार। पीसी ने की 15 साल पुरानी पिक पोस्ट, तो पति निक अपने आप को पोस्ट पर कमेंट करने से रोक नहीं पाए। बॉलीवुड टाइगर Salman की फिल्म शूटिंग का प्लान चेंज हो चुका है, तो वहीं रो रो कर रुबीना कर रही हैं अपने पति को याद। इसके साथ ही बॉलीवुड की क्वीन ने अपने आप को बता दिया है सबसे बेस्ट, तो अफगान जलेबी करा रही है नया फोटोशूट। तो चलिए आपको देर ना कराकर शुरू करते हैं। एक्ट्रेस प्रियंका चोपड़ा की लिखी किताब Unfinished बीते दिन रिलीज हो चुकी है। Priyanka के चाहने वालों ने सोशल मीडिया के जरिए किताब की तारीफ के पुल बांध दिए, जिसके बाद Priyanka की एक सहेली ने सोशल मीडिया पर भावुक कर देने वाला पोस्ट ही शेयर कर दिया। इस पोस्ट में Priyanka और उनकी ये सहेली साथ बैठी दिखाई दे रही है। तस्वीर करीब 15 साल पुरानी है। मरीन ड्राइव पर बैठी दोनों समुंदर की लहरों में खोई हुई सी नजर आ रही हैं। भाई जब सहेली इतना इमोशनल पोस्ट करेंगी तो पीसी कैसे पीछे रह सकती हैं। Priyanka Chopra ने इस पोस्ट पर कमेंट किया, आई लव यू क्वीन, जिस पर निक Jonas ने Priyanka के इस कमेंट को हार्ट इमोजी से लाइक किया। वहीं निक Jonas का Priyanka के कमेंट को पसंद और हार्ट इमोजी के साथ रिएक्ट करना उनके फैंस को भी बेहद पसंद आया। लोगों ने दोनों को कमेंट सेक्शन के जरिए बेहद प्यार लुटाया। बॉलीवुड के भाईजान कह लीजिए, लेकिन हम तो टाइगर खान ही कहेंगे। वो क्यों, तो चलिए बताते हैं। दरअसल टाइगर सीरीज Salman खान की सबसे पॉपुलर फ्रेंचाइजी है। एक था टाइगर, टाइगर जिंदा है के बाद tiger-3 की शूटिंग शुरू होने जा रही है। पहले एक खबर आई थी कि tiger-3 की शूटिंग दुबई में होने वाली थी, लेकिन अब ये प्लान बदल दिया गया है। दरअसल दुबई में कोविड 19 के मामलों की बढ़ती संख्या को देखते हुए ऐसा किया गया। ऐसा भी कहा जा रहा है कि Salman और katrina Tiger-3 की शूटिंग के लिए इस्तांबुल जा सकते हैं। बता दें कि Salman की फिल्म राधे इस साल Eid पर रिलीज हो सकती है। पिछले दिनों राधे की ओटीटी रिलीज की खबरों के बीच Salman खान ने सोशल मीडिया पर ऐलान किया था कि राधे थिएटर में रिलीज होगी। इसके अलावा Salman अंतिम द फाइनल ट्रुथ की शूटिंग में भी बिजी हैं। Salman इस फिल्म में एक सिख का किरदार निभा रहे हैं। इन दिनों BigBoss 14 की चर्चा हर जगह हो रही है, क्योंकि BigBoss 14 अब फिनाले की तरफ बढ़ रहा है। तो वहीं मंगलवार के एपिसोड में मेकर्स ने एक बार फिर से सीन पलट दिया और घर वालों को भी शॉक दिया।
हालांकि एपिसोड में अभिनव शुक्ला घर से बेघर हो गए हैं, जिसे देखकर दर्शक भी काफी हैरान हो गए। वहीं अभिनव शुक्ला के घर से बाहर होते ही रुबीना का रो रो कर बुरा हाल हुआ, जिसके बाद घर में रुबीना अपनी पति की फेवरेट टी शर्ट को गले से लगाकर खूब रोई। फोटोज में देखा जा सकता है कि रुबीना के हाथ में अभिनव की ग्रीन टी शर्ट है और वो उसी के साथ बैठी हैं। प्रोमो में देखा जा सकता है कि कंटेस्टेंट गार्डन एरिया में खड़े हैं, तभी BigBoss कहते हैं, आज BigBoss घर में मौजूद सात सदस्यों में से किसी एक का सफर यहीं खत्म करने का फैसला लेंगे और फैसले की जिम्मेदारी प्रतिनिधियों पर ही छोड़ रहे हैं। इसको सुनने के बाद ही हर कोई हैरान हो जाता है। BigBoss घर में ये भी कहते हुए नजर आए कि शो से एक कंटेस्टेंट और बाहर होगा और इसकी जिम्मेदारी कनेक्शंस के कंधों पर डाल दी गई। घर में आए मेहमान बिंदु दारा सिंह, राहुल महाजन, तोशी, जान कुमार सानू और जैस्मिन भसीन को उसे कंटेस्टेंट का नाम लेना था जो घर से बाहर होने के लायक थे। जिसके बाद क्या हुआ, सबसे ज्यादा अभिनव शुक्ला का नाम सामने आया, फिर हो गए रुबीना के पति घर से बेघर। बॉलीवुड के क्वीन यानी Kangana Ranaut अब अपनी फिल्मों को लेकर कम, अपने बयानों को लेकर ज्यादा चर्चा में रहती हैं। पहले सुशांत सिंह राजपूत मौत मामला और बाद में किसान आंदोलन, उनके बयान सोशल मीडिया पर हलचल मचाते रहते हैं। अक्सर उनकी ट्विटर पर किसी न किसी के साथ बहस हो जाती है। इस बार कंगना ने खुद को दुनिया की सबसे प्रतिभाशाली एक्ट्रेस घोषित कर दिया। ये दावा करते हुए उन्होंने अपनी तुलना हॉलीवुड एक्ट्रेस मेरिल स्ट्रीप और गैल गडोट से कर डाली। Kangana Ranaut ने ट्वीट किया, जिस तरह की रेंज में मैं एक परफॉर्मर के रूप में अपने किरदारों में दिखती हूँ, वो इस पूरे विश्व में कोई एक्ट्रेस नहीं कर पाई। मेरे अंदर टैलेंट कूट कूट कर भरा है, जैसे मेरिल स्ट्रीप अपने किरदारों में परतें खोलती हैं, और हाँ, मेरे अंदर ग्लैमर और एक्शन भी भरा है, एकदम गैल गडोट जैसा। थलाइवी और धाकड़, ये है मेरा ट्रांसफॉर्मेशन अलर्ट। अरे रुकिए, कंगना यहीं नहीं रुकी, उन्होंने अपने दावे पर डिबेट करने का चैलेंज भी दे दिया। एक और ट्वीट में कंगना ने लिखा है, मैं ओपन डिबेट के लिए तैयार हूं, अगर इस ग्रह पर कोई और एक्ट्रेस मुझसे ज्यादा रेंज और बेहतरीन क्राफ्ट दिखा सके तो मैं वादा करती हूं कि अपने अहम को छोड़ दूंगी, तब तक मैं इस गर्व का सुख ले सकती हूं। अरे मैडम बस कीजिए, अब क्या सर पर ताज ही सजा लोगी क्या? बॉलीवुड की अफगान जलेबी यानी katrina kaif अपनी एक्टिंग के साथ साथ अपनी फिटनेस और ग्लैमरस अंदाज के लिए चर्चा में बनी रहती हैं। उनकी खूबसूरती और फैशन सेंस कमाल है, जो हमेशा सुर्खियों में रहता है। हाल ही में कटरीना ने एक मैगजीन के लिए फोटोशूट कराया है जो काफी चर्चा में है। वहीं katrina kaif ने एक इंटरव्यू में कहा कि अब फिल्मों को लेकर उनकी पसंद बदल गई है। पहले जो किरदार उन्हें पसंद नहीं आते थे, अब उन्हें वो किरदार पसंद आते हैं। समय के साथ मेरी पसंद बदल गई है। उन्होंने आगे कहा कि मैं अपनी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ को अलग रखती हूँ। हालांकि कभी-कभी कोई किरदार मुझ में सामान्य से ज़्यादा समय तक रह जाता है, लेकिन जब मैं कोई नई फिल्म की शूटिंग शुरू कर देती हूँ तो पुरानी फिल्म का किरदार मैं पीछे छोड़ देती हूँ। चलिए, ये तो बहुत अच्छी बात है कैटरीना की। bollywood Gupshup पे इतना ही। कल फिर लौटूंगी कुछ और चटपटी खबरें लेकर। तब तक के लिए आप बने रहिए NewzWorld India के साथ।